वो कहते हैं कि बर्बाद उत्तराखंड करने को एक ही भ्रष्टाचारी काफ़ी था। यहाँ तो हर साख पे भ्रष्टाचारी बैठा है। अंजाम उत्तराखंड क्या होगा? तो ये जो कहावत थी अब उत्तराखंड पे सटीक बैठती है, क्योंकि एक उम्मीद जगी थी वीडियो वीपीडीओ भर्ती घोटाले के बाद कि अब शायद भर्ती घोटाले नहीं होंगे। लेकिन यूके ट्रिपल एस तो बेवफा निकला ही निकला, उसके साथ साथ जिस पर उम्मीद थी वो भी बेवफा निकला। अब तो हँसी आती है इन सब मामलों को देखकर, क्योंकि लीक इतने होने लगे हैं कि अब मीम्स इतने बनने लगे हैं। आप फेसबुक पूरा पटा पड़ा है इनसे। लोग अब कह रहे हैं कि बच्चों के डायपर भी इतने अब लीक नहीं होते जितने ये पेपर लीक हो रहे हैं। क्यों ना जल संस्थान को इसको ठेका दे दिया जाए। Bobby Panwar के पास सबसे पहले हम लोग आएँगे, क्योंकि Bobby Panwar ने जो ये पहले ही चेतावनी दे दी थी यूके पीसीएस को, पीएससी को, कि कुछ ना कुछ गड़बड़ यहाँ पर होने वाली है। बॉबी भाई, सबसे पहले तो आप बताइएगा, जब ये मामला पता चला, क्योंकि आपके हाथ में मैं फ़ाइल भी देख रहा हूँ और आपने जो अधिकारी है उनसे मुलाकात भी करी थी कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। वीडियो वीपीडीओ में आपने बोला था, उस समय लोग काफी हँसी मजाक कर रहे थे कि ऐसा हो ही नहीं सकता, लेकिन दोबारा ये हो गया, बड़ा आश्चर्य भी हो रहा है इस बात को लेकर।
देखिए विजय भाई, यूकेएसएससी घोटाले के बाद यूकेपीएससी के बारे में जब हमें हमारे संज्ञान में आया तो हमने चीज़ें मीडिया में डालने के बजाय या पब्लिक डोमेन में डालने के बजाय हमने ये उचित समझा कि हम आयोग को जाकर उनकी जो ये चीज़ें हैं ये देकर आए और उन्हें कहें कि ये गड़बड़ी हो रही है, कहाँ से हो रही है, आप इसका स्पष्टीकरण हमें दीजिए। परंतु जिस दिन हम आयोग में जाते हैं, हरिद्वार जाकर हम ये चीज़ें हम कहते हैं कि आपके आयोग में गड़बड़ी हो रही है, और हमें ये भी पता था कि गड़बड़ी करने वाले अंदर के ही लोग थे। हमने ये बात वहाँ के सचिव के सामने रखी कि गड़बड़ी करने वाले अंदर के लोग हैं, परंतु उन्होंने मजाकिया तौर पर ये इस बात को लिया और कहा कि हमारे यहाँ तो ऐसी कुछ चीज़ें होती नहीं है, हमारे यहाँ भ्रष्टाचार नहीं होता है। जब उन्होंने ये कहा तो हमने उनके सामने कुछ 2015 पॉलिटेक्निक प्रवक्ता की जो चीज़ें हमारे पास थी, जो साक्ष्य थे, वो उन, हमने उनके सम्मुख रखे। अब जब सम्मुख रखे तो थोड़ा उनके चेहरे में थोड़ा जो नर्व बेचैनी आ गई और उसके बाद हमने कहा कि ये आपके ही आयोग का मामला है।
बेचैनी।
उसके बाद हमने जो एसीएफ मेंस की एक कॉपी हम पे आई थी जिसमें सत्रह नंबर बच्चे के काट कर और बच्चे को बाहर कर दिया गया था, वो हमने रखी थी। अब आयोग आज कह रहा था कि वो मामला कोर्ट में चल रहा है और जिस प्रोफेसर ने या जिस एग्जामिनर ने उस नंबर को काटे हैं, घटाए हैं, उसने भी अपना स्पष्टीकरण लिख कर दिया है। हमें नहीं पता क्या दिया है, परंतु जब आपके नियमावली में ये लिखा हुआ है कि कोई काट पीट, कोई ओवर राइटिंग आपके मुख्य परीक्षा की कॉपी में नहीं होगी, तो आपने सत्रह नंबर काट कैसे दिए? सबसे बड़ा भ्रष्टाचार ये हो रहा है। उसके बाद पीसीएस के कुछ कैंडिडेट कहते हैं कि जब पीसीएस की परीक्षा करवाई गई तो उसमें पेपर में सील नहीं थी। और जब मामला ये आता है, और हम इसलिए गए थे कि ए और जे का जो रिजल्ट निकला था उसमें आपने रोल नंबर देकर सिर्फ़ रिज़ल्ट जारी किया और ये आज तक बच्चों को नहीं पता कि किसके कितने नंबर है। ना कटअप पता है कि किस कैटेगरी में कितनी जो मेरिट गई है। तो ये लेते हुए हम आयोग गए और हमने कहा कि इस प्रकार से ये होना चाहिए, आप कैंडिडेट का नाम, फादर नेम और उनकी जो कटअप है वो जारी कर दीजिए। परंतु उस उन्होंने इसको भी मज़ाक के तौर पे लिया कि ऐसा हो नहीं सकता।
लेकिन ये मैं बड़े सकते में भी हूँ, वीडियो बीपीडीओ इतना बड़ा घोटाला शुरुआत से आप लोग इसमें कह रहे थे, उसके बाद भी Bobby Panwar को हल्के में ले लिया उन्होंने, कहा कि भाई कुछ हो नहीं सकता इसमें।
नहीं, देखिए, हल्के में लेना, भारी में लेना क्या है, हमारे पास तो कुछ नहीं है, सीधी सी ये बात है। हमें जब लगा कि हमारी बात को संज्ञान नहीं लिया जा रहा है तो हमने फिर एक उचित माध्यम ढूंढा और उचित माध्यम यह था कि हमने उत्तराखंड की विधानसभा के अंदर उपनेता प्रतिपक्ष भुवन कापड़ी जी द्वारा ये मैटर उठाया गया कि आपने एईजेई में जो है आपने तीन गुना की जगह पांच गुना ले लिए और आपने आ, नाम जहां सार्वजनिक होने चाहिए थे, जो कटअप जारी होनी चाहिए थी वो आपने नहीं की। तो हमने एक उचित माध्यम ढूंढा था जिसमें मुख्यमंत्री धामी को भी पता है, इनके जो जितने भी खुफिया तंत्र है, एल I हो, आई बी हो, विजिलेंस हो, इनको सबको पता है कि वहाँ क्या चल रहा था, क्योंकि हमने कुछ साक्ष्य उनको उपलब्ध करवाए थे। परंतु इसका संज्ञान न लेना ये सीधे सीधे इशारा करता है कि सरकार किस प्रकार से इन माफियाओं को शह दे रही है, किस प्रकार से इन्हें राजनीतिक शह मिल रही है। वो तो हम धन्यवाद करना चाहेंगे एसटीएफ का कि जिन्होंने समय रहते ही इन चीजों का खुलासा कर दिया, जहां पर एक बच्चे की शिकायत पर उन्होंने कहा कि मुझे एक बंदे ने पांच क्वेश्चन बताए थे पटवारी में और वो पांचों के पांचों क्वेश्चन वहां पर परीक्षा में आ गए। तो एसटीएफ ने ही समय रहते इसका खुलासा कर दिया और कहीं ना कहीं उत्तराखंड में लाखों बच्चों का जो भविष्य है वो सुरक्षित कर लिया। क्योंकि अगर ये मामला आगे जाके खुलता तो मुझे लगता कि काफी इसमें दिक्कतें आ जाती। अभी अगर खुला है तो हमें एक ये उम्मीद है कि जैसे यूकेएसएससी में सफाई हुई है, यूकेपीएससी में भी कार्रवाई हो गई है, तो अब उम्मीद है कि अब जो ये कार्रवाई रुकनी नहीं चाहिए। हम जो अब मैटर देंगे, सीएम साहब से मुलाकात करेंगे, एसटीएफ से मुलाकात करेंगे और जो चीजें हमारे पास यूके पीएससी के संबंधित है वो सारी चीजें वहां पर देंगे, उस पर कार्रवाई करनी होगी।
आज हंगामा वगैरह भी हुआ वहाँ पे, आप लोग गए हुए थे सारे, क्या कुछ रहा, मुलाकात हुई किसी से? सुनने में आया है कि वहाँ उन्होंने पूरी फोर्स लगा दी है।
देखिए, वहां पर तो एक छावनी में उस पूरे आयोग को तब्दील कर दिया था, परंतु हम जब गए तो हमारा एक डेलीगेशन आयोग के अंदर गया और वहां पर हमने सचिव से ये सारी बातें रखी और हमने ये भी बात रखी कि हमें तो पटवारी के संबंध में पांच तारीख को पता लग गया था कि पटवारी का पेपर इस प्रकार से क्वेश्चन बैंक बाहर आ गया है, परंतु इस प्रदेश में माहौल ये है या स्थिति ये है कि किस पर विश्वास किया जाए किस पर नहीं, ये थोड़ा तय करना मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए ये चीज़ें खुल नहीं पाई। परंतु भगवान पर के भरोसे हमने ये चीज़ छोड़ दी कि अगर कुछ ऐसा अन्याय हो रहा है उत्तराखंड के बच्चों के साथ तो ऊपर वाला ही न्याय करेगा। और वास्तव में ऊपर वाले ने ये न्याय ज़्यादा नहीं, चार पाँच दिन के अंदर ही ये पूरा मामला खोल के रख दिया है। तो ये तमाम जो सारे लोग हैं, यहाँ पर सौ प्लस लोग जो वहाँ पर आज गए थे हम सभी लोग, और हमने वहाँ पर जो बातें रखी, हमने ये रखी कि आप बाईस तारीख को फॉरेस्ट गार्ड करवाने वाले, क्या गारंटी है कि फॉरेस्ट गार्ड का क्वेश्चन बैंक बाहर नहीं आया होगा, या आपने पीसीएस के जो एडमिट कार्ड जारी करने थे, वो एडमिट कार्ड जारी होने से पहले उसका जो लिंक जो एडमिट कार्ड का था वो दो दिन पहले आपका वायरल हो जाता है, वो लीक हो जाता है। तो ये किस प्रकार की गोपनीयता है? और जो चतुर्वेदी की जिसकी गिरफ्तारी हुई है, उनके पत्नी की गिरफ्तारी हुई है, ऐसे कितने वहाँ पर चतुर वो बैठे हुए हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगा सरकार से और आयोग से कि आपने जो आयोग में एक बार अपने आयोग की छटनी कर लीजिए, जो आपको संदिग्ध लगता है उसको वहाँ से तत्काल हटाइए। और धामी जी अनेक प्रकार के कानूनों की बात कर रहे हैं, अनेक प्रकार कानूनों के लाने की बात कर रहे हैं, परंतु आज तक जो है ये आ, नकल रोधी जो कानून नहीं ला पाए हैं। शायद अभी मैं रास्ते में आ रहा था तो मैं न्यूज़ देख रहा था कि कोई कैबिनेट बैठक हुई है और उसमें ये फैसला लिया गया कि नकल रोधी कानून ला रहे हैं, परंतु इतनी देरी क्यों? तो ये तमाम सवाल है जिससे कि आज ये पूरा प्रदेश का युवा ये दुखी है और ये युवा ये कह रहे हैं कि कब तक इस प्रकार से हमें सड़कों पर लड़ना पड़ेगा। हमारा काम पढ़ने का था, ये लड़ने का नहीं था। परंतु बड़ा दुख है आज पूरे इन युवाओं को और पूरे प्रदेश के युवाओं को।
वाकई में उत्तराखंड में ये चल क्या रहा है, वोट और नोट कितने हावी हो गए। जरा ये तमाम आप देखिएगा चेहरे, 228 वाले लोग हैं जो अभी भी धरने पर बैठे हुए हैं। एक तरफ आप ये देखिएगा सरकार जो है इनकी विज्ञप्ति जारी नहीं करती है, और दूसरी तरफ आप ये देखिएगा लगातार जो पेपर है वो लीक होए जा रहे हैं। अब समझ में नहीं आ रहा है, गढ़वाली में कहावत है, एक तरफ हँसी भी आ रही है और एक दूसरी तरफ आश्चर्य भी लग रहा है। ये हो क्या रहा है आखिर उत्तराखंड में? यूके ट्रिपल एससी में जब घोटाला हुआ था उस समय लग रहा था कि अब शायद उत्तराखंड में ऐसा नहीं होगा। आज तो हाकम सिंह भी देखकर मुस्कुरा रहा होगा कि केवल मैं ही यहाँ पर नहीं हूं, मेरे जैसे बहुत हाकम यहाँ पर है। ये शर्म की बात है पूरे उत्तराखंड के लिए, यहाँ की सरकारों के लिए। बोर्ड पे आप देख लीजिएगा लिखा हुआ रहता है संकल्प नए उत्तराखंड का, लेकिन मुझे लगता है कि उसकी जगह भ्रष्टाचार नए उत्तराखंड का उन्हें लिख लेना चाहिए, जिस प्रकार की लगातार यहाँ पर न्यूज उत्तराखंड में आती रहती है। ये देखिएगा बच्चे भी हैं यहाँ पर जो परीक्षाएँ वगैरह जिन्होंने दी हैं और एक सौ कितने दिन हो गए आपको? 110 दिन से ऊपर यहाँ पर बैठ के हो गए। ये देखिएगा, इस कड़कड़ाती ठंड में यहाँ पर महिलाएँ, यहाँ पर लड़के, या सबके सब यहाँ पर बैठे हुए। क्या लगता है आपको, क्योंकि आप तो मैं देख रहा था काफी भावुक भी हो गई थी उस समय पे जब हम पहले भी आपसे आए थे और बड़ा उम्मीदें टूट गई हैं, अब क्या लग रहा है?
सर 228 को जोड़ने के लिए 110 दिन आज हो गए। अब जो बची कुची थी उन पर भी संकट के बादल मंडरा रहे हैं। तो ये सब हमारे लिए फेस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। एक तो ठंड, ऊपर से गवर्नमेंट सुनती नहीं है, और फिर रात को सोकर सुबह उठो तो ये सब की परीक्षा रद्द हो जाएगी, लीक हो रखा है। लीक करना इतना आसान होता है क्या पेपर? चलो तुम्हारे लिए आसान होता होगा, पर हमारे लिए पढ़ना बहुत टफ है सर। सालों लग जाते हैं पे, एक पेपर को निकालने के लिए। अब पाँच साल में एक पेपर निकल रहा तो क्या अब हम पाँच पाँच साल तक इसी में घिसते रहेंगे? हमारी आगे की भी तो लाइफ है, उसके बारे में भी सोचिए, हमारे भविष्य के बारे में सोचिए, हमारे पेरेंट्स के बारे में सोचिए, जो हमसे कुछ उम्मीद लगा कर बैठे हो। आप तो कह देते हो कि हम भर्ती रद्द कर देंगे, हम निरस्त कर देंगे अगर हमें कुछ मिलेगा। अरे तुमने लीक करवाया ही क्यों पेपर? तुम्हें निरस्त करना आता है क्या? आप खुद सोचिए ना सर, एक एग्जाम को निकालने के लिए बच्चा दिन रात मेहनत करता है, और बाद में अगर उसका रिजल्ट निकलने के बाद उसको ये सुनने को मिले कि तुम्हारे पेपर में तो भाई धांधली हो रखी थी, अब वो लीक हो जाए, वो कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बुरा इफेक्ट पड़ता होगा किसी बच्चे के ऊपर। हम उस चीज़ को फेस कर रहे हैं यहाँ बैठ के। अब पर गवर्नमेंट को इससे कोई खा, खास फर्क फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि अभी तक 228 के लिए नहीं पड़ा, 110 दिन कम होते हैं इतनी ठंड में बैठने के लिए। घर वाले भी मतलब अब उम्मीद छोड़ ही चुके हैं कि कुछ होगा। अगर ऐसी ही सरकार है तो इससे अच्छा तो कोई सरकार ना हो तो बेटर है, कोई किंग ही होता वही अच्छा था।
गवर्नमेंट को क्यों फर्क नहीं पड़ता बॉबी भाई? लगातार हो रहे हैं, क्या उन्हें लगता है कि ये युवा कुछ नहीं बिगाड़ सकते उनका? ये लगता है कि चलो छोड़ो यार, क्या करेंगे, दो तीन दिन शोर मचाएँगे, धरना प्रदर्शन करेंगे, क्या कुछ बिगाड़ लेंगे गवर्नमेंट का? इतनी ढीठता, इतनी निडरता ये क्यों आ रही है?
नहीं देखिए, गवर्नमेंट को पता है ना कि आप ये भ्रष्टाचार के मामले उठाकर देख लीजिए, आप वीडियो भी वीडियो उठाकर देख लीजिए, आप दूसरी परीक्षाओं में जो धांधली हुई है उन चीज़ों को उठाकर देख लीजिए, आप देखेंगे कि उसमें गवर्नमेंट के ही कुछ लोग, आपके जो पार्टियों के पदाधिकारी है, जो आपने युवा मोर्चे बनाए हैं, किसान मोर्चे बनाए हैं, दूसरा कोई मोर्चा बनाया है, उन मोर्चों के ही लोग उसमें संलिप्तता पाई जा रही है। तो गवर्नमेंट तो अपने लोगों को बचाएगी। और ये हमेशा ये सत्य बात है कि जहाँ पर जांच शुरू होती है और उसके बाद जांच में जहां पर जांच इस स्तर पर पहुंच जाए कि किसी सफेद पोश की संलिप्तता उसमें हो या किसी पार्टी कार्यकर्ता की उसमें संलिप्तता हो, जांच वहां पर ठप पड़ जाती है। तो इस प्रकार से युवाओं को गुमराह कब तक करते रहोगे, इस प्रकार से प्रदेश के इन अभिभावकों को गुमराह कब तक करते रहोगे, ये एक बड़ा सवाल है।
ये, ये एक बड़ा सवाल है। इसके साथ साथ देवभूमि उत्तराखंड के नाम से जाना जाता है, लेकिन आज के समय में आप देखिएगा भ्रष्टाचार का अड्डा जिस प्रकार से उत्तराखंड बन गया है। स्वास्थ्य की अगर बात करें, स्वास्थ्य में सबसे फिसड्डी उत्तराखंड, उसके अलावा शिक्षा की बात करें, शिक्षा में सबसे फिसड्डी। और पूरे देश की अगर न्यूज़ देखें तो अंकिता जैसी न्यूज़ हमें देखने को मिलती है। आज जोशीमठ में त्राहिमाम ये हो रहा, इस सबके जिम्मेदार जिनको ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए वो ऊल जलूल बयान भी उनके आता आ जाते हैं। आपके पास भी मैं आऊँगा, आपने भी एग्ज़ाम वगैरह दिए हैं, क्या क्या लग रहा है आपको अभी?
सर अब तो कुछ भी नहीं लग रहा है सर, जितनी बची खुची जो उम्मीद थी हमारी वो भी हमारी अब उम्मीद ही खत्म हो गई है। हमें ये समझ नहीं आ रहा बैठ के इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करें या फिर नेक्स्ट एग्जाम, और नेक्स्ट एग्जाम भी किस बेसिस पे, किस उम्मीद को लेके हम तैयारी करें उसके लिए भी। अगर उसमें भी यही सब यही सब चीजें होनी क्या होगी उसमें भी, जब सारे एग्जाम्स में हो रही है तो हम तो कोई दूध के धुले हुए हैं नहीं, या जो हमारे नेक्स्ट एग्जाम्स होंगे वो भी फिर इतने क्लियरिटी से होंगे। जब आयोग के अंदर ही बैठा अधिकारी ये सब चीजें कर सकता है तो हमारा विश्वास आयोग, पहले बोलते थे कि यूकेपीएससी बहुत विश्वसनीय आयोग है, लेकिन आज हमारा उस आयोग से भी विश्वास उठ गया है। और सबसे मेन चीज होता है इंसान खुद पे ट्रस्ट करता है, लेकिन आज हमारा ट्रस्ट खुद से भी उठ चुका है। खुद पे भी हम कब तक ट्रस्ट करेंगे, अपनी मेहनत पे इंसान भरोसा करता है, लेकिन आज जो मेहनत भी हमें पानी में फिरती हुई दिखाई दे रही है।
वाकई में मनोबल तोड़ने वाली बात भी है भाई, आपको कमाना ही है तो जैसे बॉबी भाई ने कुछ समय पहले भी बोला था कि खनन में कमाइएगा, शराब में कमाइएगा, लेकिन कम से कम इन युवाओं का भविष्य मत बर्बाद कीजिएगा। ये बड़ी उम्मीद से एक एग्जाम देते हैं और पता चलता है कि बाद में वो पेपर लीक हो गया। फिर आपस में ही जो पास हो जाते हैं और जो इसमें फेल हो जाते हैं आपस में ही इनको लड़वा दिया जाता है सेग्रीगेशन के नाम पर। ये भी एक बहुत बड़ा सवाल उत्तराखंड की सरकार, जो ये अधिकारी बैठे हुए हैं, जो ये आयोग है, उनके ऊपर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है। आपसे भी, आपके पास भी मैं आना चाहूंगा, क्या कुछ लग रहा है, ये हो क्यों रहा है आखिर? क्योंकि आप भी पढ़े लिखे हैं और एग्जाम भी देते हैं, ये हो क्या रहा है, कारण क्या समझते हैं आप?
ये सारी व्यवस्था खराब है। तो प्रॉब्लम ये है कि इन लोग को ऐसा लगता है कि जब तक नाम पब्लिक नहीं होंगे ना तब तो ये चलता रहेगा।
हम्म,
शर्म तो है नहीं, नाम पब्लिक होंगे, फादर नेम पब्लिक होगा, कुछ शर्म होगी तो जाके आगे कुछ थोड़ा सा सिस्टम बदलेगा, बाकी कुछ नहीं होने वाला।
बिल्कुल, हम्म, बिल्कुल।
और ये लोग कह रहे हैं, जो कह रहे हैं एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए, इतना आसान नहीं है। सेग्रीगेशन करो, अगर सेग्री अगर तुम पेपर लीक कर सकते हो ना इतनी सिक्योरिटी होने के बावजूद भी, तो सेग्रीगेशन कराना भी आपकी जिम्मेदारी बनती है।
सेग्रीगेशन का एक सवाल आया बॉबी भाई, क्योंकि आ, कई कमेंट भी इसमें कर रहे थे कि बॉबी जी से भी पूछेगा कि सेग्रीगेशन के क्या वो पक्ष में है, क्योंकि वीडियो बीपीडीओ जिस समय घोटाला हुआ था इसके अलावा तो कह रहे थे कि सेग्रीगेशन इसमें नहीं हो सकता। अब ये घोटाला हुआ है, इसमें सेग्रीगेशन होना चाहिए नहीं होना चाहिए, आपको क्या लगता है?
देखिए, वीडियो बीपीडीओ में ये साफ तौर पर हो गया था कि तीनों शिफ्टों की परीक्षाएँ जो वहाँ कंपनी से ही प्रिंटिंग प्रेस से बाहर आ गई थी, तो उसमें सेग्रीगेशन मुझे लगता संभव नहीं था। परंतु यहाँ भी अभी ये बात हुई है कि आयोग ने स्पष्ट कर दिया है कि ये हम एसटीएफ की जांच के ऊपर निर्भर करेगा कि इसमें धांधली कितने बड़े स्तर की है। एसटीएफ की जांच में जो निकल कर आएगा, जांच के बाद ही पता लग पाएगा कि सेग्रीगेशन होना है या पेपर दोबारा होना है। ये आयोग ने स्पष्ट करा है, क्योंकि हम आज खुद आयोग से मिलकर आए हैं। और एसटीएफ ये तय करेगा कि धांधली कितनी हुई है जब वो जांच आगे बढ़ेगी। और हम भी कल पूरे जो लोग हैं यहाँ पर एसटीएफ से मिलेंगे और उनको हम भी मदद करेंगे कि किस प्रकार से उन लोगों तक पहुँचा जाए जिन लोगों ने यहाँ पर सेंध मारी है। और सेग्रीगेशन होने की बात जो है वो तभी पता चल पाएगी जब जाँच आगे बढ़ेगी, क्योंकि धांधली का स्तर जिस प्रकार का होगा उस प्रकार से ही होगा। क्योंकि इसमें हमने कोई नियम नहीं बनाया, आयोग का जो अपना नियम होगा या जो हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के आज तक के जजमेंट होंगे उस आधार पर ही डिसीजन होना है।
आपको क्या लगता है इस पूरे प्रकरण को देखते हुए कि अब युवाओं का खैर मनोबल तो टूटा ही टूटा है, अब इसमें और आगे क्या होना चाहिए? जैसे बॉबी भाई ने बोला कि सेग्रीगेशन की बात करी कि सेग्रीगेशन इसमें भी हो सकता है, संभव भी, आपके दृष्टिकोण से क्या कुछ है?
सर सेग्रीगेशन के ऊपर तो मैं ये कहूँगा कि अगर धांधली बहुत माइनर लेवल पे हुई है तो दोबारा री एग्जाम कोई सॉल्यूशन नहीं है। और अगर या ज़्यादा धांधली भी हुई तो उत्तराखंड में तो ये साबित हो गया कि री एग्जाम करवाने से कोई फ़ायदा नहीं। देखो आप फिर पटवारी का पेपर लीक हो गया है, तो मेरे को ये लगता है कि ये देखा जाएगा कि कितना उस हिसाब से फिर डिसीजन अथॉरिटी तो हम है नहीं, वो आयोग फैसला लेगा। और अगर माइनर पॉइंट ऑफ व्यू से कहीं पे धांधली हुई होगी तो सेग्रीगेशन किया जा सकता तो कर दिया जाना चाहिए।
ये तो आपस में लड़ाने की बात भी कर रहे हैं कि जो सेग्रीगेशन जिनका हो गया, जो पास जो हो गए हैं वो उनसे लड़ेंगे जिनका एग्जाम नहीं हुआ है। जैसे वीडियो बीपीडी में कई लोग जो हैं आपको आज के समय में कहते हैं कि वो भी तो वीडियो बीपीडी रद्द करवाने के पीछे तुला था, ठीक चीजें इसमें भी आएँगी। तो आपस में जो दो गुट हैं इनको दो गुट सरकार बना रही है, आपका क्या कहना है?
नहीं, वास्तव में यही स्पष्ट करने हम आज आयोग हरिद्वार पहुँचे थे और आयोग हरिद्वार ने यह स्पष्ट कर दिया है कि जाँच एसटीएफ के पास चली गई है और एसटीएफ की जाँच से पता लगेगा कि धांधली किस स्तर की है और उस स्तर का जब पता लग जाएगा तो उसके बाद अगर ज्यादा धांधली हुई तो आयोग ने स्पष्ट कर दिया कि दोबारा हो सकता है। और अगर धांधली बहुत कम नामात्र जिस प्रकार से अखबारों के माध्यम से हमें सूचना प्राप्त हुई है कि एई में तीन लोग या जेई में तीन लोग इस प्रकार से जो सामने आ रही थी, तो अगर इस प्रकार से तो आसानी से तीन चार लोगों का हो सकता है, परंतु अगर बहुत बड़े मात्रा में हो जाए तो एसटीएफ आयोग को बताएगा और आयोग अथॉरिटी है कि सेग्रीगेशन करना या उसको रद्द करना वो आयोग के ऊपर निर्भर करता है।
बिल्कुल, लेकिन जो चीज़ें भी हो रही है उत्तराखंड में वो ना ही उत्तराखंड के लिए अच्छे है, ना ही यहाँ के जो युवा हैं जो अभी तैयारी कर रहे हैं, जो अभी स्कूलों में भी पढ़ रहे होंगे, ना ही उनके लिए अच्छा है। क्योंकि आने वाला भविष्य, हालाँकि आप कितने भी नोटों से वोट कमा लेंगे, लेकिन जो ये बच्चों का भविष्य बर्बाद होगा वो आपको हमेशा ये याद दिलाता रहेगा कि जो सरकार हमने चुनी थी वो सरकार कितनी नाकामयाब हुई। वो हमेशा आप आपको याद दिलाता रहेगा जो आप बोर्ड में लिखते हो संकल्प नए उत्तराखंड का, वो संकल्प कितना पूर्ण हुआ है। क्योंकि अखबारों के माध्यम से बड़े-बड़े फ्रंट में आप जो विज्ञप्ति देते हो, जो विज्ञापन आप देते हो, जिसमें लिखते हैं जीरो टॉलरेंस की सरकार, केवल जीरो टॉलरेंस अखबारों में लिखने से, विज्ञापन छापने से नहीं होगा, वो हकीकत में आपको दिखाना ही पड़ेगा।
क्योंकि वोट और नोट आप कितने भी कमा लीजिएगा, रहना आपको उत्तराखंड में ही है, रहना आपको देश में ही। इसलिए उम्मीद करते हैं कि जो ये लगातार भ्रष्टाचार, जो अधिकारी हैं, भ्रष्टाचारी अधिकारी हैं, जो लगातार भ्रष्टाचार की ये खबरें आ रही हैं, वो आगे भविष्य में ना हो। तो ये इसी उम्मीद के साथ आज के लिए इतना ही। आप देख रहे थे आपका अपना प्रवचन डिजिटल।